दोस्तो बड़े मिया छोटे मिया एक और अपडेटिड एडवांस बुकिंग का हमारा जबरदस्सा एपिसोड यहां इंडिया में दोस्तो एडवांस बुकिंग आप लोग कह सकते हो कि कहां तक पहुंची इस वीडियो में हम लोग आपको बताएंगे वहीं इसके अलावा द कि गाइज बड़ी-बड़ी मुवीज के जो गाइज वेकर्स हैं वह करवाते हैं पठान जवान में भी दोस्तों हुआ था तो उसका भी गाइज हम लोग कुछ बात करेंगे उसके उपर और यहां पर आप लोग कह सकते हो कि भाई वायरेफ ने दोस्तों अपनी लिस जारी कर दी है कि जो बड़े मिया चोटे मिया है वो देश भर में कहां कहां मतलब कितने स्क्रीन में किसकी जगा ठेटर का नाम पूरा गाइज मैंशन कर दिया है रिलीज हो रही है तो इसके उपर भी बात करेंगे उससे पहले आप से एक चोटा सा रिक्वेस है कि आप हमें सपो क्योंकि गाइज देखो ओवर सिस में इस मूवी का कमाना बहुत जरूरी है क्योंकि इस मूवी की शूटिंग है फोरन कंट्री में बहुत हुई है लाइक जॉर्डन वगेरा यूएई मेरे खाल से दूबई में भी हुई है तो गाइज यहां पे इसको बहुत जबरदस तर है आप लोग उनके स्टोरी में जाके चेक कर सकते हो नहीं तो मैं यहां पे आपको कुछ स्क्रीन शॉट दिखाना चाहता हूं और यह जो गाइज अपडेट है यह हमारे सब्सक्राइबर आकाश भाई ने दिया है तो उनको घाइस ठैंक्स इवन आप लोग भी हमारे से ज सब्सक्राइब कर रहे हैं और अक्सरी काई ओवर सिसमें उनका अवल दर्जे का होता है तो यहां पे यूएसे में भी बहुत जबर्दस तरीके का स्क्रीन इसको मिलता हुआ दिखाई दे रहा है इवन गल्फ कंट्री साओधी यूए इनकी अलग लेस्ट है इनकी आप लो अगर तो यह मुवी एट लीस एडवांस में आठ दस करोड करती आठ दस करोड का मतलब मिलियंस मिलियन यूएस डॉलर तो मज़ा आ जाता यार मतलब बहुत अच्छी ओपनिंग लगती इवन हम लोग 15-20 करोड की ओपनिंग तो सोच लेते लेकिन अभी भी ठीक ठाक ओप लिखने को मिलेगा क्योंकि इतका फैस्टीवल भी है और मुवी की शूटिंग भी वहां पर हुई है और इससे याद आया है भाई वाला हबीबी जो सॉंग है उसका एरबिक वर्जन भी दोस्तों जस्ट रिलीज हो गया है तो सुनने में वह काफी अच्छा लग रहा है औ लोगों को गाइस लुभाने की कोशिश काफी अच्छे तरह कैसे कर रहे हैं खिलाडी कुमार तो देखते हैं कि गाइस रिटन गिफ्ट मिलता है या नहीं इद में तो ओवर्सिस में दोस्तों इस मुवी के क्या पेड प्रिव्यूज है या नहीं मुझे नहीं पता लेकिन किया सकते हैं कि इद में धमाका होगा लेकिन गाइस देखो दस तारीक को अगर गल्फ कंट्री में इद में बनाया जा रहा है तो में भी शायद ओवर्सिस में दस तारीक को रिलिस कर देना चाहिए था लेकिन इससे स्पॉil हो जाती है काफी मुझे लेकिन में भी मेरे खि सब्सक्राइब करोड से तो उपर जा रहा है यहां पे मैं मुद्दा है इंडिया का क्या हाल चाले किस तरीके की इंडिया की इसकी एडवांस बुकिंग पहुंचे क्योंकि सुभे में आट बजे जब आया था तो एक करोड और जस पांस-दस लाग रुपे की दोस्तों जाच कल गाजियाबाद मुवी कल रिलीज हो रही है भाई समय नहीं बचा और यहां पे इन लोगों ने अक्षे कुमार और आलया फरनीचर वाला इवन दोस्तों यहां पे मनुशी चेलर जैकी भगनानी इन समने का एक वीडियो डाला है याने कि बस एक दिन रहता है और कह दोसा हुआ तो फिर भी यह मुवी निकल जाएगी और मुवी में एक्षन तो है ही है तो गाइस कलका वेट करते हैं लेकिन अभी इंडिया की एडवांस बोकिंग के ओपर निगाहें डालता हूं मैं जल्दी से आपको उताता हूं कि भाई हाथ क्या लगा तो अगर हम लग दोस्तों तूडी वाले वर्जन की बात करते हैं तो सम्थिंग 75 लैक रुपीस इस मूवी ने कमा लिया है जहां गाइज 75 लैक रुपीस दोस्तों इस मूवी ने कुछ कर लिया है और अराउंड टो अराउंड 32,000 टिकट गाइस यहां पे सोल्ड आउट हो गए 32,300 अगर त दोस्तों कुछ कमा लिया है और जो गाइस टिकट सोल्ड आउट हुए अराउंड टो अराउंड 19,000 गाइस यहां पे आप लोग कह सकते हो कि लगभग भी लगभग 25 खोले गए हैं इंदी के आइमेक्स वर्जन की बात करते हैं तो आराउंड 800 के करीब गाइस कुछ टिकट सोल्ड आउट हो गए और यहां से लगभग पौने चार लाग रुपे दोस्तों इस मूवी ने कमा लिया है और जो शोज है थार्टी वन शोज है अवरेज टिकट प्राइस बहुत अच्छा है भाई पौनेच 500 रुपे बागी गाइस तमिल की बात करते हैं तो ठीक ठाकी टिकट सोल्ड आउट हो गए लगभग भी लगवग आप लोग कह सकते हों कि 5,000 कुछ टिकट पॉल्ड आउट हो गए शोज 110 है देल्गू की बात करते हैं तो गई यहां पर इमामला बहुत नीचे है आप लोग कह सकते हो कि कितना 3.5 कुछ टिकट सोल्ड आउट है मल्यलं 600 गाइस कुछ टिकट सोल्ड आउट हो गए यहां पर जो खुल गए माफ करना यहां पर कन्फ्यूजन जादा हो रही है हाला कि इन लोगों ने भी बहुत कन्फ्यूज कर वाया भाई मूवी आ जाएगी कल आएगी क्या है लेकिन अब फाइनली यह मूवी सिधर ताउर पे इद के जिन इगाया तारिफ को रिलीस हो रही है तो लगभग अभी आप लोग कह सकते हो कि 6600 को शोल्स कुले हैं मुझे यह 600 शोल्स हैं 12000 तक चाहिए डबल होगा देख लेना रात को या फिर कल सुबह लेकिन गाइस अगर हम लोग टोटल टिकट शोल्ड आउट की बात क करते हैं सब जगा का मिला कि कितने टिकट सोल्ड आउट हो गए तो 55500 यहां पर 55000 से उपर इसके टिकट सोल्ड आउट होगा अगर हम लोग बात करें कि किस किस स्टेट में कितने शोल्स क्योंकि कल तो भाई सहाब गुजरात बाजी मार गया था बागे गाई यहां पर हम लोग बात करते हैं कि आंधर परदेश में कितने शोल्स डाइसो शोल्स असाम में 44 बिहार में एटी थी देगो बिहार में पठान के लगभग धाईसो शोल्स लगे थे जवान के तिनसो शोल्स गदर भी 200-200-200 शोल्स लेके गया था अभी देगो भी नहीं हुआ कोई बात नहीं 36 गड़ की बात करते हैं 230 शोल्स कुछ खोल दिये गए हर्याना 100 शोल्स अगर हम लोग करनाटगा की बात करते हैं तो 300 कुछ शोल्स महरास्त हजार पार हो गया दोस्तों 1100 के करीब कुछ शोल्स है ओडिसा 180 पंजाब 270 राजिस्थान 200 प्लस ऐसा ही है अब डबल डिजिट यहां पर कहीं भी दिखने को नहीं मिल रहा दिली में लगभग 570 शोल्स भाइसाब दिली में इतना कम क्यूं दिली में करीब तो करीब भाई लगभग 1500 शोल्स तो होने चाहिए थे लेकिन कोई बात नहीं 1200 शोल्स पर संतुस करूंगा गाई कि साइ attracting करूड साडे तीन करोड कितना वाद इंठाए दिखाएत जवाश्ति यह नेंपर तो शेयतान से भी कम हैं तो कि तो देखते हैं क्या होता हैं छो फी मिशन रानी गंच गंपत की अडवांस अगर जमा करके दिखा दोगे उससे तो जादा ही है वाई तो क्या कहना है बताओ मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो में अभी के लिए इतना ही